हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे छोटी हलवा मच्छी का सालन, जिसके लिए यहाँ पर मैंने छोटी हलवा मच्छी ली है और ये आधा किलो मच्छी ली है। सब में पहले हम फिश को साफ़ कर लेंगे। कैंची से ये आसानी से निकल जाते हैं। अब हम इसके अंदर की पूरी गंदगी निकाल देंगे। देखिए इस तरह। इसी तरह हम सभी मछली को साफ कर लेंगे। अब हम फिश को दो तीन पानी से धो लेंगे। देखिए हमने हलवा मच्छी को अच्छी तरह से धो लिया है। चलिए अब हम सालन के लिए मसाला बनाते हैं, जिसके लिए हमें चाहिए एक प्याज रफली कट की हुई, आधा चम्मच जीरा, एक टमाटर रफली कट किया हुआ, थोड़ा सा कड़ी पत्ता और एक गड्ढा देसी लहसुन का गड्ढा। अब हम इसे मिक्सर में डालकर बारीक पीस लेंगे। देखिए हमने इसे बारीक पीस लिया है। चलिए अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में राई का तेल डालेंगे, दो तीन चम्मच लेना है। देखिए तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें पिसा हुआ मसाला डालेंगे और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। देखिए मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, दो चम्मच कांदा लहसुन मसाला, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और खटास के लिए आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और दो तीन मिनट भून लेंगे। मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें एक ग्लास पानी डालेंगे।
टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम इसमें बॉईल आने देंगे। देखिए सालन में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें एक एक करके हलवा मच्छी डालेंगे। हमने सभी मछली डाल दी है। अब हम इसे एक बार चम्मच से ऊपर नीचे करेंगे और इसे ढककर दो मिनट पका लेंगे। दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन निकाल देंगे। अब हम इसे चम्मच से एक बार अच्छे से मिला लेंगे। देखिए हमारी हलवा मच्छी का सालन बनके तैयार है। आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।